Welcome to my channel Informative Universe. So friends, Ayushman card order करने के लिए आपको कोई भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना है। तो ब्राउजर ओपन करके सर्च बार में आपको सिंपली टाइप कर देना है beneficiary.nha.gov.in और इस वेबसाइट का Direct Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसमें क्लिक करके आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हो। तो वेबसाइट एंटर करके फिर आपको सर्च कर देना है। तो सर्च करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा, आप देख सकते हो। और इसमें लॉगिन का ऑप्शन दिया गया है और इसमें आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक है बेनिफिशियरी का और एक है ऑपरेटर का। तो आपको बेनिफिशियरी जो ऑप्शन है इसी में ही आपको टिक रहने देना है और इसमें मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है। तो मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा वेरीफाई का ऑप्शन, देखिए राइट साइड में ही आपको मिल जाएगा। तो वेरीफाई का ऑप्शन में ही आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करते ही आपका जो मोबाइल नंबर है उसमें एक OTP आएगा, उस OTP को आपको इधर एंटर कर देना है। एंटर करके फिर आपको कैप्चा मिलेगा, कैप्चा इधर एंटर कर देना है। एंटर करके फिर आपको लॉगिन का ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो लॉगिन का ऑप्शन में क्लिक करते ही आप लॉगिन हो जाओगे और आपको इस तरीके से शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए ये जो इंटरफेस आया है इसमें आप आपका डिटेल्स देख के आप आपका लिस्ट देख सकते हो, लेकिन हम लोग करेंगे ऑर्डर, कार्ड ऑर्डर करेंगे। तो कैसे करेंगे, इसमें जो सर्च बार है इसमें आपको टैप करना है। तो टैप करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। इसमें एडिट का ऑप्शन मिलेगा, यानी पेन जैसे आपको दिख रहा है, तो इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से दिखेगा, सर्च का ऑप्शन रहेगा लास्ट में। तो आपको सर्च ऑप्शन हटा के इसमें आपको टाइप करना है डैश कार्ड डिलीवरी। तो देखिए मैं जिस तरीके से इधर टाइप कर रहा हूँ तो सेम टू सेम आप टाइप कर दीजिए। तो टाइप करके फिर आप सर्च कर दीजिए। तो सर्च करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा और इसका भी Direct Link मैं देने का कोशिश करूंगा, आप क्लिक करके देखिएगा। अगर आप डायरेक्ट इसमें आता है तो आएगा, अगर नहीं आता है तो अगर लॉगिन का ऑप्शन आता है तो लॉगिन करके आपको इधर आना है, ठीक है ना। तो देखिए कार्ड डिलीवरी का ऑप्शन दिया गया है, इसमें आपका स्टेट चूज कर लेना है। तो जो भी आपका स्टेट है स्टेट आप चूज कर लीजिएगा। चूज करने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हो स्कीम का ऑप्शन दिया गया है, तो इसमें आपको स्कीम चूज करना है। तो इसमें आप चूज कर लेंगे PMJAY। तो चूज करके फिर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा सर्च बाय। तो सर्च बाय इसमें आपको फैमिली आईडी चूज करना है। तो फैमिली आईडी चूज करने के बाद फिर आपको फैमिली आईडी नंबर देना है। तो इसमें आपको एक फैमिली आईडी नंबर मिलता है जो आपको कार्ड में रहता है। अगर नहीं है तो आप क्या दे सकते हो, आपका जो रेशन कार्ड नंबर है वो भी आप देख सकते हो। देखिए मैं जो नंबर इधर दे रहा हूँ, मेरा जो रेशन कार्ड नंबर है वो ही इधर मैं दे रहा हूँ। तो रेशन कार्ड नंबर देने के बाद फिर मैं सर्च कर रहा हूँ। तो सर्च करते ही देखिए इस तरीके से शो हो जाएगा। और फ्रेंड्स देखिए बहुत सारे स्टेट में एक मेंबर आईडी ही रहता है, जब आप लिस्ट ओपन करेंगे तो उसमें मेंबर आईडी दिया रहता है, तो मेंबर आईडी देके भी आप इसमें सर्च कर सकते हो, ठीक है ना। तो स्टेट वाइज थोड़ा अलग अलग होता है, मेरा स्टेट में रेशन कार्ड नंबर देने से भी हो जाता है। तो इसमें जितना भी मेंबर्स है आपका फैमिली में सभी का डिटेल्स इधर दिखाएगा और कौन कौन सा कार्ड आपको ऑर्डर करना है उस कार्ड में आपको टिक करना है। और टिक करने के बाद फ्रेंड्स देखिए अगर उस आईडी में फोटो अवेलेबल है तो आपको फोटो देने का कोई भी जरूरत नहीं है। अगर फोटो अवेलेबल नहीं है तो आपको सेल्फी देके फोटो देना है। तो सेल्फी आप लेंगे, लेके फोटो इधर अपलोड कर देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए इधर जो नीचे वाला एक है आईडी, इसमें फोटो अवेलेबल है, तो मैं यही ऑर्डर करके दिखाऊंगा। तो इस कार्ड को मैं चूज कर लेता हूं। तो चूज करने के बाद फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से शो हो जाएगा और आपको देखिए इसमें ऑथेंटिकेशन करना है। तो ऑथेंटिकेशन कैसे करेंगे, इस तरीके से शो हो जाएगा। तो इसमें ऑथेंटिकेशन करने के लिए आपको तीन ऑप्शन मिलेगा, एक है आधार OTP, second number है आपका फिंगरप्रिंट और थर्ड नंबर है आइरिस स्कैन। तो जो भी आपके पास है वो आप कर सकते हो, लेकिन मैं कहूंगा आप आधार OTP option choose कर लीजिए। तो चूज करने के बाद फिर आपको इस तरीके से शो हो जाएगा, यानी आपका जो आधार नंबर है इधर एंटर कर देना है। एंटर करके फिर वेरीफाई का ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो क्लिक करते ही फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। इसमें आपको टिक कर देना है I agree का ऑप्शन में। टिक करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर यानी आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसमें एक OTP आएगा, उस OTP को इधर आपको एंटर कर देना है। और एक मोबाइल में भी एक OTP आएगा, यानी दो OTP आएगा, एक मोबाइल वाला और एक है आधार कार्ड वाला। तो दोनों ही OTP इधर आपको एंटर कर देना है। एंटर करके फिर आपको सबमिट कर देना है। तो सबमिट करते ही फ्रेंड्स इस तरीके से सबमिट हो जाएगा और आपका कार्ड ऑर्डर हो जाएगा। Ayushman card delivered successfully, यानी आपका ayushman card सक्सेसफुली अप्लाई हो चुका है और डिलीवर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको सही तरीके से ayushman card order करना है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप आराम से ऑर्डर कर सकते हो। और इस वीडियो रिलेटेड अगर आपको कुछ भी डाउट हो, कुछ भी आपको और जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा। तो आज के लिए इतना ही था, फिर मिलेंगे और एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.